Good morning. और रात को मैंने ये जो चिया सीड्स भिगोए थे वो है, और ये बच्चे बाहर शोर कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। और साफ़ सफाई करने के बाद ये मिट्टी जो हमने मंगाई थी वो मैं ऊपर थोड़ा थोड़ा करके ले जाऊंगी। तो ये मिट्टी हमने पौधों के लिए मंगाई थी, तो मेरे से तो ज़्यादा उठेगा नहीं एक बार में, तो मैं ये छोटे छोटे बैग्स में भर के लेके जा रही हूँ और देखती हूँ कितना उठ जाएगा, क्योंकि कमल जी ने कहा थोड़ा थोड़ा करके लेके जाना, एक बार में नहीं। और जो कुछ गमले थे जिनके पौधे आ, मतलब वो हो रहे थे, ख़राब हो रहे थे मिट्टी की कमी की वजह से, और कुछ नए पौधे लगाने उसकी वजह से। तो मैं छत पे पहुंच चुकी हूँ। और ये मैंने अभी रिसेंटली पाइप मंगाया है Amazon से, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। ये मुझे हज़ार रुपये के करीब की पड़ी है, पंद्रह मीटर है। और इसके साथ मुझे आगे अभी मैं दिखाती हूँ, इसके साथ मुझे एक शार मिला है तो वो भी अच्छा है। और आगे इसके बहुत सारे मतलब अटैचमेंट है, तो वो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जैसा दिखाया था एग्जैक्टली वैसा ही है। अगर आप चाहो तो मैं लिंक दे दूँगी आपको, अगर आपको गार्डनिंग वगैरह का शौक़ रहता है तो। और इसको अटैच करने के लिए ये है। और ये जो शार मिला है इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, ये जो स्प्रे वाला है, जो वाटर स्प्रे करने के लिए पौधों में। तो चलिए ये तैयार हो गया है। अब मैं इस पर पौधों में पानी डाल लेती हूँ, क्योंकि <laughs> कोई नई चीज़ होती है तो ज़्यादा एक्साइटमेंट रहती है। एक्चुअली छत पे अभी ना कुछ गमले में कुछ एक्स्ट्रा पौधे थे वो हटाने थे, कुछ नए लगाने थे, तो उस चक्कर में फिर मैंने कहा मैं भी चली जाती हूँ। और सारे पौधे मेरे आजकल अजीब से हो रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं, मतलब जितने फूल वगैरह आने चाहिए वो आ नहीं रहे हैं। और पौधों को मुझे लगता है सबसे जल्दी नज़र लगती है, तो पौधे बिल्कुल ही वो हो जाते हैं। फिर थोड़े दिनों में उनकी केयर बहुत ज़्यादा करने से फिर सही हो जाते हैं। तो पौधे में पानी तो कमल जी डालेंगे, वो तो मैं ट्राई कर रही हूँ कि ये सही चल रहा है कि नहीं। और इधर गमले में ना एक नींबू का पेड़ बहुत ज़्यादा बड़ा उगाया था, तो मैंने सोचा कि कांटे वाला पौधा नहीं रहना चाहिए, काफ़ी दिन से मैं सोच रही थी, लेकिन कभी मंगलवार पड़ जाता था, कभी बुधवार पड़ जाता था, तभी मैंने कहा कि उन सब दिनों में तो नहीं हटाना चाहिए, मंगलवार को मिट्टी नहीं खोदेंगे, बुधवार को हरे पौधे नहीं काटने, तो <laughs> कुछ कुछ ऐसे ही बहाना हो रहा था। तो मैंने सोचा आज इसको हटा देती हूँ। ये नींबू का पेड़ है, नींबू का नहीं पता नहीं किस चीज़ का, बहुत कांटे वाला है। और ये पीपल का है, तो पीपल का अपने आप उगाया था, तो इसको मैं दूसरे गमले में शिफ्ट कर दूँगी, या देखती हूँ इसी में हो जाएगा तो इसी में रख दूँगी। ये अपने आप ही पीपल और नींबू उग गए थे। और फिर मैं नीचे आ गई थी, नीचे गली में वो जो नाली साफ़ करने वाला आया था वो आया था। फिर मैं अब नहाने जा रही हूँ, मैंने सोचा वॉश बेसिन वगैरह साफ़ कर लेती हूँ बाहर का, और ऊपर वाले फ्लोर्स का साफ़ करते हुए आई हूँ। और कमल जी अभी भी छत पे हैं, क्योंकि मैं बीच में ही आ गई थी, मैंने कहा यहाँ भी देखना ज़रूरी है। तो चलिए वॉश बेसिन वगैरह साफ़ हो चुका है। और ये शीशा जो है मेरा, जो एक बार घर में जो आग लग गई थी उसकी वजह से शीशे पे गड्ढे पड़ गए थोड़े थोड़े। तो मैं नहा के आ चुकी हूँ और अब मैं करने वाली हूँ अपना श्रृंगार। और श्रृंगार के लिए सबसे पहले मैं सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि सनस्क्रीन ज़रूरी है धूप से बचने के लिए। ये एस पी एफ फिफ्टी सनस्क्रीन है और mamaearth का डेली ग्लो सनस्क्रीन है।
तो चलिए पहले मैं इसे लगा लेती हूँ। इसका टेक्सचर आपको कुछ इस टाइप का दिख रहा होगा और mamaearth के जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो हार्मफुल केमिकल उनमें नहीं होता है, तो आप निश्चिंत होकर उन्हें यूज़ कर सकते हैं। और इस सनस्क्रीन में विटामिन सी और टर्मरिक है। विटामिन सी हमारे फेस के ग्लो को बढ़ाता है और टर्मरिक हमारे फेस पे छोटी मोटी जो स्किन प्रॉब्लम्स होती हैं उनको रिमूव करता है। और एस पी एफ फिफ्टी के साथ साथ P A triple plus protection है जो कि हमारे स्किन को ब्राइटन करता है और नेचुरल ग्लो लाता है और मेड सेफ सर्टिफाइड है और हर टाइप की स्किन के लिए सूटेबल है। उसके बाद मैं यूज़ करने वाली हूँ mamaearth का vitamin C daily glow face cream. इसमें भी विटामिन सी और टर्मरिक है। विटामिन सी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि स्किन को ब्राइटन करता है और टर्मरिक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे स्किन को हीलिंग में हेल्प करती है, ये स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करती है। स्क्रीन पे मैंने कूपन कोड दिया है, अगर आप यूज़ करते हैं mamaearth की वेबसाइट पे तो आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और mamaearth की वेबसाइट से आप जितनी बार भी कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपका हर एक ऑर्डर एक प्लांट से लिंक किया जाता है। और दो हज़ार पच्चीस तक mamaearth का एम है कि एक मिलियन ट्री प्लांट करने का। mamaearth के प्रोडक्ट आपको mamaearth की website, Amazon, Nykaa, Flipkart, Purplle, इन सब जगहों पे तो मिल ही जाएंगे, साथ में ही लोकल स्टोर पे भी मिल जाएंगे। तो आपके आसपास का कोई स्टोर हो तो ज़रूर बताइएगा। मैंने mamaearth की ऐप के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, तो अगर आप डाउनलोड करते हैं तो जो भी ऑफर्स आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा और आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और mamaearth एक प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, तो मतलब हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी अच्छा है। तो चलिए मैं तैयार हो गई हूँ, मैंने सनस्क्रीन और क्रीम लगाया है mamaearth का और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं तैयार हो गई हूँ, अब जा रही हूँ पहले छत पे, फिर किचन में। और मैं किचन में पहुँच चुकी हूँ और आज मैंने ब्रेकफास्ट नहीं बनाया। ब्रेकफास्ट में इन लोगों ने म्यूसली खाया था क्योंकि सुबह मुझे बाहर बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, क्योंकि वो जो गली में आया था वो साफ़ करने में नाली, और जो छत पर भी बहुत टाइम मैंने वेस्ट किया। तो फिर मैं अब सीधा खाना ही बना रही हूँ। तो खाने में बना रही हूँ ज़्यादा कुछ नहीं, मैं बना रही हूँ दाल, भुजिया और आज रोटी बनाऊंगी क्योंकि यश को आज मतलब थोड़ा गुस्सा आ रखा है, क्योंकि जिस दिन मैं ब्रेकफास्ट बोलती हूँ ना कि कुछ और खा लो तो वो गुस्सा हो जाता है, उसे लगता है मैं क्यों नहीं बना रही, मतलब मेरे से उसको वो रहता है, बच्चों को रहता ही है। तभी मैंने सोचा रोटी बनाती हूँ क्योंकि उसको चावल उतना पसंद नहीं है। तो मैं बना रही हूँ आलू का भुजिया। और आप लोग कई बार बोलते हो तो बहुत ही सिंपल है यार बनाना। थोड़ा सा तेल ले लो पैन में कोई भी, और ये पैन जो है वो है हार्ड एनोडाइज्ड है, और ये सारे मसाले लिए हैं, पाँच फोड़न लिया है मैंने, तो ये मैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन ये पाँच फोड़न डाल के ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो बस अब इसमें कटे हुए आलू हमने डालने हैं और ये आलू अपने हिसाब से आप काट सकते हैं। मैंने थोड़े थिक काटती हूँ, कमल जी ज़्यादा बारीक काटते हैं। तो वैसे भी वो भी गुस्सा हो रखे हैं क्योंकि मैं आज बाहर बहुत ज़्यादा देर चली गई थी, तो <laughs> बातचीत पे ऐसे ही टाइम निकल जाता है। और उसके बाद मूंग की दाल बना रही हूँ, इसमें भी थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला है, जिससे कि कुकर में हम पहले थोड़ा ऑयल डाल देते हैं तो दाल जो है वो बाहर नहीं निकलती है सीटी लगने के बाद। और इसमें मैंने हल्दी डाली है और हल्दी डालने के बाद इसको हमें ढकना नहीं है, चलाते हुए इसको ऐसे ही मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें ऐसे ही छोड़ना है और ढकना नहीं है। ढकने से आलू चिपक जाएंगे, फिर वो क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे। तो ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि अगर आपका पैन नॉन स्टिक है फिर तो बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है, और अगर आपके पास जैसे हार्ड एनोडाइज्ड है तो उसमें थोड़ा ढक के वो कर सकते, थोड़ा ढक के कह रही हूँ, थोड़ा चलाते रहें लगातार।
तो बस ये कुकर भी बंद कर दिया मैंने और सोच रही हूँ पनीर बनाने का। तो पनीर बनाने के लिए मैं ये घर में ही बनाती हूँ ज़्यादातर अब तो। उसके बाद मैं ये इसमें ले रही हूँ विनेगर। विनेगर टॉप्स का जो मिलता है या कोई भी वाइट विनेगर जो आपके पास अवेलेबल हो, उसमें थोड़ा पानी मिला के दूध में डाल दिया है। तो बस अब थोड़ा सा दूध एक दो मिनट के लिए इसको दूध उबलने दूँगी, बस ये बन के तैयार हो गया। तो इसको निकाल लूँगी और निकालने के बाद जैसे इसको सबको छान के निकालने के बाद फिर इसको साफ़ पानी से धोना ज़रूरी होता है क्योंकि फिर खट्टापन आ जाएगा विनेगर का, इसलिए। पनीर का पानी मैंने फेंक दिया है और इसमें सादा पानी इस बर्तन में अब डाल रही हूँ और उसके बाद पनीर को इसमें धो रही हूँ और उसमें विनेगर था इसलिए मैंने फेंक दिया, नहीं तो पौधे में यूज़ कर सकते हैं अगर नींबू वगैरह डाल के अगर हमने पनीर बनाया हो तो। तो बस इसको पनीर को अच्छी तरीके से धो लेना है, फिर उसके बाद जैसे छन्नी से मैं इसे छान के और जो एक्स्ट्रा पानी है वो निचोड़ रही हूँ। तो फिर उसके बाद आप इस पनीर को जैसे कि जिस शेप में रखना चाहें वैसे शेप बना के आप फ्रिज में रख सकते हैं, तो बिल्कुल बाहर के पनीर से भी अच्छा बन जाता है। तो बस ये मैं तो मुझे साथ के साथ बनाना है पनीर भुर्जी, तो मैं इसलिए इस तरीके से ही रख रही हूँ। और ये टमाटर मैं चॉप कर रही हूँ दाल के लिए और पनीर के लिए। और इधर जो है हमारे आलू पक चुके हैं, बस इसको हमने ऐसे ही चलाते रहे थोड़ी थोड़ी देर पे बिना ढके हुए। अब जब पकने के बाद इसमें नमक डाल रही हूँ और इसे एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हमने इसे छोड़ना है और थोड़ा थोड़ा इसे चलाते रहेंगे जिससे कि नमक इसके अंदर मिक्स हो जाए और इसको अभी भी ढकना नहीं है। तो बस ये थोड़ी देर में पक के तैयार हो गए। और उसके बाद इधर मैं बना रही हूँ दाल के लिए तड़का। तो इसमें खड़े गरम मसाले, जीरा वगैरह लिया है मैंने, मूंग की दाल है और थोड़ी सी हींग, तो आप जो चीज़ डालते हैं दाल में वो डाल सकते हैं। और थोड़ा सा टमाटर जो पीस, आ, पीसा था, अभी पीसा क्या चॉप किया था मैंने। तो मेरे लिए तो ये चॉपर सही रहता है और सस्ता सुंदर टिकाऊ, क्योंकि अगर मैं चाकू से काटने जाती एक तो इतना बारीक कटता नहीं और पता नहीं कब तक कटता। और थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी मिर्च मैंने डाला है जिससे कलर आ जाए और ज़्यादा तीखा ना हो। थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक, और ये बिना प्याज लहसुन के हैं, तो आप चाहें तो इसमें प्याज लहसुन भी डाल सकते हैं। और उसके बाद जो हमने दाल बनाई थी मूंग की, वो दाल, और दाल को मैंने शुरू में भूना था थोड़ी देर जब बर्तन में डालने के बाद, जिससे कि दाल का टेस्ट अच्छा आता है, खुशबू आने लग जाती है। बस इसको एक से दो मिनट गैस पे मैंने इसे उबलने दिया है और दाल हमारी रेडी हो जाएगी। फिर इसको धनिया पत्ता वगैरह इसके ऊपर से आप डाल सकते हैं। तो बस ये उबाल आ चुका है, अब इसको मैं किसी और बर्तन में निकाल लेती हूँ। मैंने तो इसी फ्राइंग पैन में इसको बना लिया था क्योंकि आ गया इसमें, नहीं तो कढ़ाई में आप कर सकते हैं। और गरम मसाला डाल दिया है मैंने। तो बस अब गैस बंद कर दिया। अब इसको बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसको धनिया पत्ता आप ऊपर से डाल सकते हैं। और उसके बाद अब मैं बना रही हूँ पनीर भुर्जी। तो इसके लिए भी मैंने टमाटर अलग से मतलब उसी समय चॉप कर लिए थे। तो पनीर भुर्जी बना रही हूँ इस उम्मीद में कि थोड़ा यश खुश हो रहेगा और <laughs> जो मेरे गलतियाँ हैं उनको माफ़ कर देगा।
क्योंकि अगर सुबह थोड़ा सा टाइम इधर उधर कर लो ना आप, मतलब चाहे फ़ोन पे लग जाओ या टीवी देखने लग जाओ या किसी से बात करने लग जाओ, कुछ भी एक्स्ट्रा करने लग जाओ ना अपने टाइम टेबल से हट के, तो टाइम टेबल पूरा इधर से उधर हो जाता है। तो ये सबके साथ होता है। फिर हम सोचते हैं कि हमारा दिन कहाँ गया, हम क्या कर रहे थे और कहाँ मतलब काम क्यों नहीं हुआ। तो यही मेरे साथ हुआ है, क्योंकि मैं बाहर चली गई थी और बाहर और लोग भी थे, तो फिर मतलब टाइम लग ही जाता है। तो मैंने सोचा कि अब जो हो चुका है हो चुका है, बाकी चीज़ों को मैं कम से कम मैनेज कर लूँ। तो खाना मेरा ऑलमोस्ट बन चुका है। तो ये तीनों चीज़ें मैंने बनाई है और हरे कलर की रोटी बनाई है। हरे कलर की वही मोरिंगा पाउडर डाल के रोटी बनाई है, उसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर होता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होती हैं। तो इसलिए मैं ये डाल देती हूँ मोरिंगा पाउडर। रोटी तो देखने में उतनी अच्छी नहीं लगती, हरे हरे कलर की रोटी लगती है घास जैसी, लेकिन खाने में सही लगती है और टेस्ट कुछ अलग से नहीं आता। उसके बाद मैं ये बर्तन वर्तन को निपटा रही हूँ, इनको ठिकाने लगा के फिर सोच रही हूँ ऊपर वाले फ्लोर पे या छत पे जाके आने का, क्योंकि छत पे अभी बहुत सारा काम बचा हुआ था। और छत पे जाते जाते मैं इधर बालकनी में आई, बालकनी में मुझे ये गेट गंदा दिख गया। कमल जी ने बालकनी आज साफ़ की थी बाल बाहर, क्योंकि बालकनी वगैरह धोते हैं कमल जी, क्योंकि बाहर का काम मुझे लगता है कि वही सही करते हैं। फिर मुझे गेट थोड़ा ये वाला धूल दिखी तो मैं इसको धोने लगी और फिर पौधों के ऊपर भी धूल थी। फिर कमल जी इधर गुस्सा करते हुए गए कि पूरे घर के अंदर पानी चला जाएगा, और सही में पूरा अंदर तक पानी चला गया था। फिर उसको पूरा वाइपर से मैंने निकाला। और हमारे यहाँ जिन लोगों ने टाइल लगाई है बहुत ही स्पेशल टेक्निक यूज़ किया है कि हमने बोला था बिल्कुल एक जैसा ज़ीरो लेवल रखना, पानी मतलब कहीं का कहीं जहाँ रहे वहीं रहे, तो लेकिन अंदर की तरफ पानी जाता है। मतलब हर कुछ स्पेशल काम हुआ है। और जो पौधों वगैरह के ऊपर इतनी धूल थी उससे इतनी मिट्टी गिर रही है। और पौधों को ना बालकनी में या कहीं पे भी देखने में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन उनकी केयर बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो वैसे ये सब पौधे कमल जी की जिम्मेदारी है, ये मेरा कार्य क्षेत्र नहीं है, तो मतलब मैं किसी और का काम कर रही हूँ। तो ये ओवर टाइम हो गया मेरा। <laughs> और मनी प्लांट जो है इसके अंदर ये इस तरीके से पत्ते वगैरह टूट के गिरे हुए हैं, जबकि मैंने इसको स्टैंड पे रखा हुआ है तो भी ये गिरते रहते हैं। तो इन सबको साफ़ करना देखने में अच्छा लगता है, लेकिन और ऊपर वाली बालकनी में तो और ज़्यादा मतलब पौधे हैं बहुत ज़्यादा। फ़िलहाल इसको साफ़ कर लेती हूँ, फिर उसके बाद शाम का काम आगे कर बढ़ाऊँगी।
Welcome back friends, और मेरा सारा काम हो चुका है और मैंने पीछे कुछ बेडशीट्स और वो रखी हैं कर्टन। तो कुछ बेडशीट्स तो मैंने दूसरे चैनल पे दिखा दिया था, दो बेडशीट मंगाई थी और कर्टन, और दो और आई है, वो फिटेड बेडशीट होती है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। और <laughs> फटाफट से मैं ये लगा लेती हूँ क्योंकि फिर डेली मैं सोचती रह जाती हूँ, तो कमल जी से लगवा लेती हूँ जल्दी जल्दी से।
ये फिटेड बेडशीट है और ये येलो कलर की है, इसमें इलास्टिक लगी हुई है, क्वालिटी सही है लेकिन प्योर कॉटन नहीं है, कपड़ा मिक्स है। तो 379 की पड़ी है तो ठीक है। और मैंने वो वाला ऑप्शन दबा दिया था कि मतलब रिटर्न ओनली होगा कि अगर आपका कुछ डिफेक्ट होगा इसमें तो रिटर्न नहीं हुआ, लेकिन मैं सोच रही थी। <laughs> और इसके पिलो कवर अच्छे हैं, मतलब स्टिचिंग अच्छी है, कपड़ा भी सही है। और ये दूसरी बेडशीट है ये वाली। तो मैं कंफ्यूज थी क्योंकि मुझे ना हंड्रेड परसेंट कॉटन बेडशीट ज़्यादा पसंद आती है, लेकिन फिर भी ठीक है क्वालिटी इसकी। पहली बार में मुझे उतनी पसंद नहीं आई थी, लेकिन बाद में देखा इसका प्रिंट सही लगा मुझे। और उसके बाद ये वाली बेडशीट ये मैंने दूसरे चैनल पर दिखाई थी, प्योर कॉटन है। और बाहर इतना शोर आ रहा है, पता नहीं क्यों चिल्लाते हैं बच्चे यहाँ, पूरे दिन चिल्लाते हैं।
और दूसरी बेडशीट ये वाली है, ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई थी, लेकिन इसका कपड़ा थोड़ा पतला है और सारी बेडशीट थ्री सेवेंटी नाइन के अराउंड है। अगर मुझे लिंक मिलेगा मैं ज़रूर डाल दूँगी। तो चलिए अब इनको बिछा के देखते हैं कि कौन सी बेडशीट, पहले मैं ये वाली सोच रही हूँ और इनके साथ पिलो कवर भी है। और मैं सोच रही थी कि इस रूम को थोड़ा सा चेंज करूँ, तो मैंने इसके लिए कर्टन मंगाया है। कर्टन बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, जो प्राइस मैंने पे किया उससे बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के Amazon से मंगाया है। तो Amazon पे शॉपिंग करने पे ये तसल्ली रहती है कि जो आप देखते हो एग्जैक्टली आपको वही मिलता है। तो मतलब आप निश्चिंत होकर शॉपिंग करना चाहते हो तो Amazon, Flipkart ये सब है, नहीं तो आपको सरदर्दी चाहिए तो आप कर सकते हो मीशो से, लेकिन सस्ता भी मिलता है। तो ये कर्टन फिर भी मैंने इस पर सोचा कि आ, मतलब कर्टन बहुत हम आ, कम बदलते हैं, तभी मैंने सोचा ये आ, मतलब दूसरी जगह से नहीं लूँगी, Amazon से ही लूँगी। और ये बेडशीट मैं बिछा रही हूँ और ये छोटी पड़ रही है। उसके बाद मेरा बहुत मजाक उड़ा रहे हैं कमल जी और यश, कह रहे हैं कि ऐसे लग रहा है कि पता नहीं कहाँ से ये ले लिया है तुमने। और मतलब एक साइड से पूरी नहीं आ रही थी, फिर इस दूसरी को बिछाया तो ये भी इस साइड से पूरी नहीं आ रही, फिर दूसरी साइड से बिछाया, तब जैसे तैसे करके थोड़ा बहुत करके टकिन हुई है ये। तो अब मैंने अपनी इज्जत बचाने के लिए किसी भी तरह इनको थोड़ा सा वो कर लिया, ये तो फिर भी आ गई। लेकिन ये है कि अगर आप पैसे कम लगाते हो तो आपको क्वालिटी भी उसी हिसाब से मिलती है। तो ये बेडशीट मैंने बिछा ली है और ये मैट्रेस आठ इंच का है, तो हो सकता है दूसरे मतलब पतले वाले मैट्रेस पे आ जाए। तो चलिए इस ब्लॉग में यहीं तक, मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।